और बहुत महत्वपुन हाथ जोड़कर विनिती करना चाहूंगा Restore Indexation on Long Term Capital Gain मैम, पूरे दुनिया में इंवेस्टर्स को इंवेस्मेंट्स करने के लिए प्रमोट करने के लिए इंसेंटिवाइस किया जाता है इस देश में इंडेक्सेशन हटाकर हम इंवेस्टर क्लास को डिस इंसेंटिवाइस कर रहे हैं इंवेस्ट करने के लिए इंडेक्सेशन हटाना, टैक्स लगाना नहीं है इंवेस्टर्स को पीनलाइस करने जैसा है मैड़म, मैं बताना चाहता हूँ इंफलेशन रैविजिस दे वैल्यू अफ मनी पैसे को खा जाता है इंफलेशन इसलिए हम कॉस्ट आफ एक्क्विजिशन को इंडेक्स करकर क्यापिटल गेन टैक्स की कैलकुलेशन करते हैं और जो लोग खुश हैं आज कि क्यापिटल गेन टैक्स को 20% से घटा कर साड़े बारा कर दिया है उनके लिए मैं एक उधारन लाएं हूँ इस उधारन के माद्यम से हम समझ जाएंगे कि कैसे इंडेक्सेशन हटाना इस देश के इंवेस्टर को एक बहुत बड़ी उसकी जेपे डाका डालने जैसा है मैड़म फर्स करिए कि 2001 में आपने एक करोड रुपे का एक मकान खरीदा वो मकान की दर 6% के हिसाब से बढ़ती गई उसकी वैल्यू और आज वो मकान जो एक करोड का आपने 2001 में खरीदा था वो आज 4 करोड 17 लाख रुपे का हो गया अब दो सिनारियों है एक इंडेक्सेशन का सिनारियो जिसमें आप बेचें उसके टैक्स लगे और एक नया सिनारियो जिसमें आप उसे बेचेंगे तो नई रेट के अकॉर्डिंग उसके टैक्स लगेगा मैं पहले पुराने सिस्टम के हिसाब से इंडेक्सेशन वाले सिस्टम के साब से उस पे कितना टाक्स लगेगा वो आपको बताना चाहता है आज वो मकान जो आपने वर्ष 2001 में एक करोड का खरीदा था वो आप 4 करोड 17 लाख रुपए का बेचती है यानि कि आपका सेल प्राइस माइनस परचेस प्राइस जो प्रॉफिट अन सेल है वो 54 लाख रुपए होता है उस 54 लाख रुपए पर 20 प्रतिशत के अकॉर्डिंग आपके टैक्स लगता है उसमें सेल प्राइस 4 करोड 17 लाख, कॉस्ट प्राइस 1 करोड, मुनाफ़ा 3 करोड 17 लाख उस पर 12.5% टैक्स यानि कि टैक्स कुल मिलाकर आपका बनता है 39,62,000 यानि कि नई विवस्था में वही एक करोड का मकान अगर आप बेचेंगे आज 4 करोड 17 लाख का तो आपको लगबग 40,000,000 लाख रुपे टैक्स देना पड़ेगा और पुरानी विवस्था में आपको मात्र 11,000,000 लाख रुपे टैक्स देना पड़ेगा अगर आपने इंडेक्सेशन वापिस लागू नहीं किया तो तीन चीजें होने जा रही है इस देश में पहला real estate में investment गिरने वाली है और लोग अपना dream home कभी नहीं खरीद पाएंगे दूसरा under valuation होगी property deals की सब लोग circle rate पे property खरीदेंगे बेचेंगे कोई असल कीमत नहीं बताएगा और third thing जो इस देश में होने जा रही है real estate sector में भारी तादाद में black money आने जा रहा है अगर आपने इंडेक्सेशन का फैसला वापिस नहीं लिया